हेलो फ्रेंड्स, मैं janaki Nishad एडवोकेट आज आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आया हूँ प्रॉपर्टी ओनरशिप। 12 साल में किराएदार का क्या हो जाता है मकान, जानिए क्या कहता है कानून। यानी दोस्तों, क्या ऐसा कोई कानून है जिसके अंतर्गत कोई मकान मालिक अगर किसी को किराए पर दे दिया किराए मकान को, क्या वह 12 साल के बाद उसका स्वतः उस, उस मकान का मालिक हो जाता है किराएदार? क्या कहता है कानून? आइए हम इस वीडियो के अंतर्गत जानने का प्रयास करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो के साथ बने रहें, वीडियो बहुत ही नॉलेजफुल होने वाली है। दोस्तों, अगर आप भी किराएदार हैं तो आपके लिए ये खबर है, यानी अगर आप किराएदार हैं चाहे मकान मालिक हैं, यह आप दोनों के लिए वीडियो है। इसमें मैं बताऊंगा कि 12 साल में मकान पर क्या किराएदार का कब्जा हो जाता है, अगर ऐसा होता है तो कैसे होता है, अगर नहीं होता तो कैसे नहीं होता है। तो मकान मालिक के क्या कर्तव्य है, किराएदार के क्या कर्तव्य है, इस वीडियो के अंतर्गत पूरी डिटेल वीडियो दी गई है। दोस्तों, आमतौर पर जब लोगों के घर के आसपास कोई कमर्शियल प्रॉपर्टी खाली रहती है तो उसे किराए पर दे देता है। यानी कोई भी व्यक्ति होता है भाई, खर्चा पानी चलाने के लिए जो मकान का आकाध हिस्सा खाली रहता है तो उसको किराए पर दे देता है। जब भी कोई मकान मालिक अपनी प्रॉपर्टी को किराए पर देता है तो उसे डर रहता है कहीं किराएदार कुछ साल यहाँ रहने के बाद उससे उस ज़मीन पर, उस घर पर कब्जा तो नहीं कर लेगा। ऐसा कहा जाता है कि अगर कोई किराएदार करीब 12 साल तक किस किराए से प्रॉपर्टी में रहता है तो वह उस पर अपना हक जता सकता है और कब्जा भी कर सकता है। कई बार इस तरह के मसले शायद आपने कोर्ट में देखे होंगे कि अक्सर कोर्ट में ऐसे मामले आते हैं बेदखली के मामले में कि फला व्यक्ति ने दुकान, मकान मालिक ने मुझे किराया दुकान से निकाल दिया है। दोस्तों, अब सवाल यह बनता है कि क्या ये बातें सही हैं? क्या सही में ऐसा कोई नियम है कि कुछ साल बाद किराएदार संपत्ति पर हक जता सकता है, या फिर बातें सारी गलत हैं? आइए आज किराएदार और मकान मालिक से जुड़े कुछ नियमों को जानने का प्रयास करते हैं। हर इन्हें जानने के बाद आसानी से आप समझ सकते हैं कि, कि घर किराए पर दे कि नहीं दे। एक किराएदार और मकान मालिक के कुछ नियमों को जानना बेहद ज़रूरी है। तो चलिए, कब कब्जा कर सकते हैं किसी मकान को किराएदार? आखिर adverse possession क्या होता है? अगर 11 साल से ज़्यादा समय से रह रहा है तो उस प्रॉपर्टी पर अपना अधिकार जमा सकता है। इसके उलट अगर कोई किराएदार और मकान मालिक समय समय पर रेंट एग्रीमेंट करवा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। मकान मालिक समय समय पर एग्रीमेंट करवा रहा है तो उसे कोई दिक्कत नहीं होगी। ऐसी स्थिति में व्यक्ति उनकी संपत्ति पर, यानी अगर आप रेंट एग्रीमेंट करवा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी, कभी वो कब्जा कर ही नहीं सकता है। अपने घर को मकान देने वाले मकान मालिक को सलाह दी जाती है कि वो समय समय पर रेंट एग्रीमेंट बनवाते रहें। ऐसा करने से आपके पास एक सबूत के तौर पर रहेगा कि आपने अपनी प्रॉपर्टी किसी दूसरे व्यक्ति को किराए पर दे रखी है। इस स्थिति में कोई भी किराएदार उस प्रॉपर्टी पर मालिकाना हक नहीं जमा सकता। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट की एक फैसला आया था, लिमिटेशन एक्ट उन्नीस सौ तिरसठ के अंतर्गत निजी अचल संपत्ति पर लिमिटेशन की वैधता 12 साल है। वहीं सरकारी अचल संपत्ति के मामले में यह अवधि 30 साल की है। बता दें कि अगर किसी व्यक्ति ने अचल संपत्ति पर, अचल संपत्ति मतलब समझते हैं जो मूवेबल ना हो, 12 साल से अधिक समय से कब्जा कर रखा है तो उस व्यक्ति का कानूनन उस पर हक हो जाता है। तो बस आज आपने समझा कि अगर कोई किराएदार ज़मीन कब्जा ना करे तो उसके लिए आप समय समय पर एग्रीमेंट करवाते रहें। चलो दोस्तों, मिलेंगे अगली वीडियो में। ऐसी वीडियो देखने के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करें।